गादियबाद के इंजीनिरिंग छात्रों का एक नया प्रोजेक्ट चर्चाओ में बना हुआ है दरसलिये प्रोजेक्ट आटोमेटिक इवी चार्जिंग स्टेशन का है जहां पर इवी गाडियों को किसी चार्जर और सौकेट की दवरत नहीं पड़ेगी बलकि गाडिया इन जगाओं पर जाते ही आटोमेटिक चार्ज हो जाएगी इस नए अविश्कार के बारे में हमने हाई टेक इंजीनिरिंग कॉलेज के चात्रों से समझा हमारी जो प्रोजेक्ट लैब्स हैं लैब्स इसलिए बोला क्योंकि हर डिपार्टमेंट की अपनी फुद की एक प्रोजेक्ट लैब और इस बार हमारे इलेक्ट्रिकल इंजीनिरिंग के स्टूडेंट्स ने प्रोजेक्ट लैब में एक बहुत अच्छा प्रोजेक्ट बनाया है इसका डेमो भी तियार किया है और यह डेमो ऐसा है यह अपर किये अभी फिलहाल जो बाकी की प्रोसेस है वो है आप स्टूडेंट से जाने अगर अच्छा रहेगा आज के टायम में कुछ ऐसे मुद्धे हैं जो बहुत बड़े sailing is from electrical vehicles तो जो student ने काम किया है वो faculty की guidance में काम किया है और latest कामा है की electrical vehicles के उपर काम है जो आने वाले time में बहुत जादा भाई़ेगा सब्सक्राइब करें जिसमें से काम किया है और लेक्ट्रिकल वीकल के उपर काम है जो आने वाले टाइम में बहुत ज़्यादा फैलेगा बहुत जादा उसे जरूरत होगी नए नए चीजों की नए चेंजिस तो फैकल्टी पूरी तरीके से बचों के साथ है स्टूड़न्स क तो इसको बनाने के लिए मुझे मैंने एक मेरे पड़ोती है तो उनके पास इतना इस पेस नहीं था कि वो टिपिकल चार्जर लगवा सकते जो तुझी के साथ आता है क्योंकि उसके लिए स्पेस रही होता है और उस गन के लिए असपास कम से कम एक मीटर स्पेस खाली होता है इस लिए ये जो प्रोजेक्ट है तो गाड़ी पार्क करके वहां पर इस वह उसको चार्ज कर सकते हैं तो इसमें मैंने ये आइडिया अपने टीचर को बताया कि इसमें अगर हम चार्जिंग देखा जाए एक टिपिकल वाइड चार्जर के मुकाबले तो चार्जिंग टाइम थोड़ा सा बढ़ जाता है क्योंकि इसकी एफेसेंस ही 70% होती है और उसके साब से अगर टाइम बढ़ेगा तो हम इसको एक आडवांटेज के तौर पे ले स पर बच्चों ने पहली वार एक प्रोजेक्ट पर प्रोजेक्ट लाए था तो पहले तो एक नया प्रोजेक्ट आया था इंभी से रिलेज़ेट और बहुत अच्छा प्रोजेक्ट था क्योंकि जैसे भी सिनेरियो देखा जा रहा है चार्टिंग स्केशन के अभाव में व